2016 की बात है, नोटबंदी हुई थी सर, रात में 8 बजे डिक्लेरेशन आया था, अब 500 और 1000 के नोट बंद। लिटरली मेरे दोनों फोन बजने चालू। अच्छा, क्लाइंट तो फोन कर रहे, स्टूडेंट के माँ बाप भी फोन कर रहे because of faculty direct access. अब जिनके पास ऑटो के डब्बों में, चावल के डब्बों में, साड़ी के अंदर सब नोट बाहर आ रहे। ऐसा भी हुआ होगा पहली बार तुम्हारे पप्पा को पता चला मम्मी के पास सेविंग कितनी है। अब ऐसे टाइम में जब पूरा संसार डरा हुआ है भारत में, अब ऐसे टाइम पे हम लोगों को स्ट्रांग रहना पड़ता। तुमको पता है ये कोर्स तुमको क्या सिखा रहा है? पेशेंस। सिर्फ पेशेंस सिखाता है ये कोर्स। क्यों? क्योंकि दिन भर टिका के बैठना पड़ता है। किसी में इतना दम नहीं है सर दिन भर टिका करके बैठना। ऐसा 50 बार होगा और तू सोच ऐसा 50 बार होगा। अब जैसे मैं जि-, जिसको चुड़ैल बोल रहा हूं है तो वो भी सीए ही, सीए वो भी। पॉइंट समझना, ह्यूमन हो तुम, बेवकूफ नहीं हो कि कुछ भी याद ना रहे। बस थोड़ी सी मेहनत एक्स्ट्रा कर ले। तेरे पास 12th का बेस है, तूने ऑलरेडी कुछ चीजें पढ़ी है, राइट, और थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेहनत करना है सर एक महीने, यस, अगले एक आता एकच ध्यास कुत्र्यासारखा अभ्यास। क्या बोला? आता एकच ध्यास कुत्र्यासारखा अभ्यास। आपको जो करना, देख अपना फंडा क्लियर है। अब तक तुमको मेरा टीचिंग से भी समझ में आ गया होगा, पढ़ो तो हद कर दो वरना प्रोग्राम रद्द कर दो। अपने आप को बिल्कुल मत बख्शो। हम भी नहीं बख्शते, हम भी इंसेनली जैसे वर्क करते। Imagine boss, GB sir and SM sir क्या एज पे क्या काम कर रहे हैं यार, वो समझ में तो भी आ रहा क्या यार, क्या लेवल पे बात कर रहे थे। हमारी लिटरली औकात नहीं वो जितने आवर्स ले रहे उतने आवर्स वर्क कर देने की। Literally look at them boss, क्या स्पोर्टिवली काम कर रहे हैं। अपने को भी यही चीज करनी पड़ेगी, एक गोल और एक एम लेकर के चलना पड़ेगा। जब तक घर के बाहर का नेम प्लेट ना बदल दो तब तक के रुकने का नहीं। जब तक बापू ही ना बोल दे और सीए साहब मजा नहीं आएगा रे। और सिर्फ एक मिनट के लिए इमेजिन कर, तेरे मम्मी पापा तेरे ऑफिस का ऐसा रिबन काट रहे हैं। भाई साहब तेरे मम्मी पापा तेरे ऑफिस का रिबन काट रहे हैं, मम्मी पापा केबिन में जा रहे हैं, ऐसा सीट पे मम्मी और पापा को बैठाया है। इमेजिन, वाइब समझ मेरे भाई, वाइब समझ, समझ आ रहा है? ये जो वाइब रहेगी ना, ये तुमको किक देगी। तुमको बाद में कुछ याद नहीं आता पास हुए कि फेल हुए थे।